हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ multi grain thalipeeth की रेसिपी। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। थोड़ा सा इसमें तेल लगा है और, और जो हमने इसमें मसाले और जो हमने फ्लावर यूज़ किए हैं तो मैं आपको सभी बताऊंगा। तो चलिए बनाते हैं थालीपीठ की रेसिपी। तो जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे देखिए हमने चार टाइप के इसमें आटे यूज़ किए हैं। आटा जो होता है सौ ग्राम बेसन है, सौ ग्राम गेहूं का आटा, सौ ग्राम चावल का आटा और सौ ग्राम रागी का आटा। ये चार टाइप के जो फ्लावर्स हैं हमने यूज़ किए हैं इसमें। और साथ ही साथ इसको हेल्दी बनाने के लिए हमने थोड़े इसमें वेजिटेबल्स यूज़ किए हैं और जो मसाले यूज़ किए हैं। यहाँ पे देखिए थोड़े से हरी मिर्च को हमने डीसीड कर लिया है ताकि ये ज़्यादा तीखी ना हो। चार से पाँच आप बड़े से ले सकते हैं हरी मिर्च और थोड़े से कोतमीर, एक गाजर, दो टमाटर, एक बड़ी प्याज, दो आलू, एक मूली और थोड़े से कड़ी पत्ता हमने यूज़ किए। तो ये हमारी इंग्रेडिएंट्स होगी, तो मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ। दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन यानी कि घंटी का आइकन को टैप करें। मैं आपके लिए लाता हूँ डिलीशियस होममेड रेसिपीज़, तो ज़रूर टैप कीजिएगा बेल आइकन को और देखते रहिए हमारे रेसिपीज़। तो यहाँ सबसे पहले हमें सबसे बड़ी हमने एक बड़ी प्लेट ले ली है और सभी आटे जो हैं हम उसको मिक्स कर लेंगे। तो हमने अभी रागी ऐड कर दी और यहाँ पे हमने अभी ऐड की है गेहूं का आटा इसमें ऐड किया और ये है चने का आटा। और साथ ही साथ हम ऐड में हम एंड में ऐड करेंगे चावल का आटा। तो ये हमारे चार टाइप के हमने फ्लावर यूज़ किए हैं इसमें। और इसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो है आलू, आलू को हमने कद्दूकस करके लिया है, वो अब हम इसमें ऐड कर देंगे। दो हमने आलू लिए हैं मीडियम साइज़ वाले और एक गाजर लिया था और गाजर को भी हमने कद्दूकस करके यानी कि ग्रेट करके रखा है। जो तीनों वेजिटेबल्स हमने लिए हैं उनको हमने ग्रेट कर कर के हमारी रेसिपी में यूज़ किया है। तो अब हम इसमें जो मूली हमने ली थी उसको भी हमने ग्रेट करके इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे थोड़े जो प्याज देखिए, प्याज को भी हमने बारीक चॉप करके ऐड किया है इसमें और कोतमीर को यानी कि जो हरी धनिया होती है उसको भी हमने चॉप करके इसमें ऐड किया है। थोड़े से कड़ी पत्ता को भी हमने चॉप किया है, वो भी हमने इसमें ऐड कर देंगे। कम से कम पाँच छः कड़ी पत्ता हमने लिए इसमें। और जो हमने टमाटर लिया, टमाटर आप इसी वक्त भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे देखिए हरी मिर्च को भी हमने बारीक चॉप करके इसमें ऐड किया है। अभी हमने एक टीस्पून हल्दी इसमें ऐड कर दी है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर जो कि होगा हाफ टेबल स्पून। यहाँ पे देखिए लाल मिर्ची हम ऐड करने के बाद दोस्तों ये करेक्ट टाइम है जब आप टमाटर को चॉप करके डाल सकते हैं, यानी कि ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने उसको थोड़ी देर बाद ऐड किया है। और अब हम डालेंगे इसमें अदरक का पेस्ट जो कि हमने लिया है एक टीस्पून। इसके बाद हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक और इसको हम मिक्स करना शुरू कर देंगे। जैसे आप पकौड़े या भजिया जो होते हैं वो बनाते हैं, उसी के हिसाब से हम उसको गुनना यानी कि इसको मिक्स करेंगे। हम गुनेंगे नहीं, हम उसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे पानी ऐड करके। हमको टोटल यहाँ पे हाफ कप पानी लगा है ऐड करने के लिए।
और ये कम्प्लीटली जो हमको बैटर चाहिए उस हिसाब से वो रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आज हम बना रहे हैं multigrain thalipeeth, जो कि बहुत ही हेल्दी तरीके से हमने बनाई है। सिर्फ इसमें थोड़ा सा तेल लगेगा हमको जब हम उसको फ्राई करेंगे, और मैं आपको दो तरीके दिखाऊंगा कि आप उसको कैसे फ्राई कर सकते हैं। तो प्लीज़ एंड तक कंप्लीट एंड तक इसको वॉच कीजिएगा, देखिएगा रेसिपी को। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हम पानी ऐड करते हुए हमको यहाँ पे टोटल हाफ कप पानी लगा है। और अब हम इसके बाद डालेंगे हम टमाटर चॉप किए हुए, लेकिन आप जैसे मैंने आपको बताया आप पहले ही उसको ऐड कर दीजिएगा। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने टमाटर रखे थे वो हम इसमें बारीक कटे हुए जो है वो इसमें ऐड करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी बनती है ये, क्योंकि इसमें जो हमने मसाले ऐड किए हैं, तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस थालीपीठ की रेसिपी को। ये multi grain जिसको bhajani flour बोलते हैं, तो यहाँ पे चार टाइप के हमने आटे जो फ्लावर्स होते हैं वो यूज़ करके बनाया है। यहाँ पे देखिए ये हमारी बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी के हिसाब से हमारा जो बैटर है तैयार हो चुका है। अब हम इसको फ्राई करना शुरू करेंगे। दोस्तों मैं आपको सबसे पहले पैन का दिखाऊंगा। यहाँ पे हमने एक टेबल स्पून और वन एंड हाफ टेबल स्पून यहाँ पे तेल हमने ऐड किया है। सिर्फ इसको एक टेबल स्पून तेल भी काफ़ी है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं तेल को। और हम तेल को अच्छी तरीके से फैला लेंगे, उसके बाद ही जो हमारा बैटर है थालीपीठ का उसमें ऐड करेंगे। एक बार बैटर ऐड करने के बाद आंच को पूरी करेंगे और इसको हम अच्छी तरीके से फैला लेंगे चारों तरफ से। आप आंच को मीडियम भी रख सकते हैं, क्योंकि अगर आपको देरी लगेगी तो हम हमारा बेसिक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि ये जलना नहीं चाहिए और हमको थोड़ा उसको सेट करने में टाइम लगता है, इसलिए आप बेटर यही होगा कि आप मीडियम फ्लेम पर रखें और उसको सेट करें और उसको फैला लें। आप ये जो बड़ा स्पून होता है उसके तरह उसको यूज़ करके भी आप उसको फ्लैट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए एक बार हमने ऐड करने के बाद हम इसको ढककर दो से तीन मिनट हाई मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। यहाँ पे देखिए हमने उसको ढककर पका लिया था। उसके बाद पानी के हाथ से उसको ऊपर अप्लाई करेंगे, क्योंकि हमको अभी इसको पलटाना है, क्योंकि हमको घुमाने के वक्त उसको पानी ऊपर से हमने लगा लिया है। अब हम इसको पलटाएंगे। दोस्तों इसका कलर भी बहुत ज़बरदस्त आया है। यहाँ पे देखिए किस तरीके से ये पकी है, यानी कि तैयार हुई है, और ये खाने में भी उतनी ही स्वादिष्ट लगती है। ये जो थालीपीठ हम बना रहे हैं इसको फिर से ढककर रिपीट करेंगे दो से तीन मिनट। और ये देखिए डोसे के तवे के ऊपर भी हम बना रहे हैं। यहाँ पे सिर्फ एक टेबल स्पून तेल लगा है, हमने बैटर ऐड कर दिया और उसको भी हम फ्लैट करेंगे। इसको भी सेम प्रोसेस होगा, इसको भी ढककर हम दो से तीन मिनट पकाएंगे, उसके बाद पलटाकर फिर से दो से तीन मिनट पकाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ये डोसे के तवे पे हम बना रहे हैं। जो पहला मतलब पहला वाला तरीका है वो हमने पैन में बनाया।
दोस्तों, एक टेबल स्पून तेल यहाँ पे देखिए, हमारी पैन की जो है, यहाँ पे ये कलर बहुत ही ज़बरदस्त आया है, इसका मतलब ये कम्प्लीटली तैयार हो चुकी है। ये ये हमारी पैन वाली है, जो कि है multigrain thalipeeth आज हम बना रहे हैं और ये हमारे डोसे के तवे वाली है। अब हमने इसको पलटा लिया है, ऊपर से पानी अप्लाई करके। दोस्तों, एक टेबल स्पून तेल इसके लिए काफ़ी है और उस, अगर आप चाहें तो हाफ टेबल स्पून और डाल सकते हैं। ये हमारी बिल्कुल ही तैयार है, जो पैन वाली थालीपीठ है। दोस्तों, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे यकीन है कि आपको बहुत पसंद आएगी ये। यहाँ पे भी ये भी तैयार, यहाँ पे देखिए हमने इसको इस पर ऐड कर दिया है और ये हमारे तवे वाली है। दोस्तों, ये थालीपीठ जो होती है महाराष्ट्रियन कोंकण साइड की एक बहुत ही पॉपुलर रेसिपी है ये। ये डोसे का तवे वाली भी तैयार हो चुकी है। तो ये आपके पास जो भी है आप उसमें बना सकते हैं। ये बहुत ही लजीज और डिलीशियस रेसिपी। तो जैसे मैंने बताया आपको ये ये जो मेथड है ये ज़रूरी है, जहाँ पे आप वहाँ पे उसको पलटाने के पहले आप उसको पानी अप्लाई करके, क्योंकि जब आप हाथ से करते हैं तो उंगलियाँ के निशान आते हैं उस पर, तो उसको बैलेंस करने के लिए आप हाथ में पानी लगा के उसको सेट कर सकते हैं, या तो आप इस तरीके से बड़े जो स्पून होता है उससे आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये डोसे का तवा वाला है। दोस्तों, हमें ज़रूर बताएगा कमेंट्स में आपको कैसी लगी है। हमारे बाकी रेसिपीज़ भी चेकआउट करिएगा। अगर आपको ये पसंद है तो ज़रूर लाइक करें। यहाँ पे देखिए हमने पानी अप्लाई कर दिया ऊपर और इसको हम पलटा देंगे। तो इसका प्रोसेस सेम ही रहेगा दोनों में, डोसा और तवा में उतना ही टाइम लगता है। आपको जैसे सुविधा हो वैसे आप इसको बना सकते हैं। ये आज हमने बनाई है multi grain की थालीपीठ, जिसमें हमने वेजिटेबल्स ऐड करे हैं। उससे क्या होता है, ज़बरदस्त टेस्टी बनती है और इसको अब हम निकाल कर गर्मा गर्म सर्व करेंगे। दोस्तों, ये जो थालीपीठ है इसके लिए चटनी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें जो हमने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो सभी बैलेंस कर देंगे इसको, क्योंकि चटनी में भी वही इंग्रेडिएंट्स। तो अगर आप फिर भी चाहें तो इसको मैं इसको चटनी के साथ खा सकते हैं, लेकिन इसकी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। सिर्फ चाय से, चाय के साथ ही आप इसको खा सकते हैं। इसको ब्रेकफास्ट में या चाय के साथ ज़रूर बनाएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, देखते रहिएगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।